सो स्टूडेंट गुड न्यूज़ है आप सबके लिए। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का वो विभाग जिसका नाम आपने कहीं ना कहीं जरूर सुना होगा, UIDAI आधार। जितने भी आप स्टूडेंट के सबके पास आधार कार्ड तो होगा ही। अब आधार कार्ड को जारी करता है UIDAI, जिसकी तरफ से जो है यहाँ पर एक internship आ रही है और उस internship में आप महीने के पचास हज़ार रुपये तक जो है कमा सकते हो। जी हाँ, ये internship के साथ आपको सर्टिफिकेट भी मिलेगा। अगर आप ये सोच रहे हो कि ये किन स्टूडेंट के लिए है, तो ये टेक्निकल के लिए भी है, नॉन टेक्निकल के लिए भी है, अंडर ग्रेजुएशन वाले बच्चों के लिए भी है, पोस्ट ग्रेजुएशन वाले बच्चों के लिए भी है। सभी के लिए यहाँ पर अलग अलग इंटर्नशिप्स है। मतलब एक ही internship है लेकिन पैकेज अलग अलग है, यानी कि हर महीने जो मिलेगा किसी को थर्टी थाउजेंड, किसी को फिफ्टीन, किसी को फिफ्टी, ऐसे अमाउंट्स रहने वाली है। यहाँ पर जो internship है ये उनके लिए निकाली गई है जो अभी स्टूडेंट हैं, स्टडी कंप्लीट कर चुके हैं या अभी परसरिंग है। और ये इंटर्नशिप्स की जो लास्ट डेट है ना वो थर्टी फर्स्ट ऑफ अगस्त है। और आज मैं ऑफिशियल वेबसाइट एवरीथिंग सभी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के साथ। याद रखना, अपने इस चैनल accountingguruji पे आपको जो भी इन्फॉर्मेशन दी जाती है वो ऑफिशियल वेबसाइट लिंक मतलब डिटेल्स जो है प्रूफ के साथ दी जाती है। ऐसे हवा में हम कोई बात नहीं करते, हर चीज़ की डिटेल आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाती है। तो मेक श्योर आप जब भी कोई पे वीडियोस देखते हो तो ट्रस्ट हमेशा अपने आंखों के सामने विश्वास पर तभी कीजिए जब उसमें कोई डिटेल्स प्रूफ हो। इसमें आप जल्द से जल्द अप्लाई कर लेना। आज मैं जब ये वीडियो शूट कर रहा हूँ छः अगस्त हो चुकी है, कल ये वीडियो आपके पास आ जाएगी। थर्टी फर्स्ट ऑफ अगस्त की लास्ट डेट है, आप सभी ज़रूर से अप्लाई करें। बहुत सारे हमारे स्टूडेंट ऐसे होते हैं जिनके पास कैंपस में जो है प्लेसमेंट्स नहीं लग पाते या इंटर्नशिप्स ही नहीं आ पाती, लेकिन ऑफ कैंपस बहुत सारी इंटर्नशिप्स गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और अलग अलग कंपनीज जो होती हैं उनके द्वारा प्रोवाइड की जाती है। और ऐसी सभी इंटर्नशिप्स की इन्फॉर्मेशन हम अपने इस चैनल पे देते हैं। तो अगर आप नए हैं हमारे चैनल पर तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लेना। और अगर आप इससे रिलेटेड या किसी भी अपने करियर से रिलेटेड कोई भी आपको क्वेरी है तो you can follow me on Instagram and D M there, we will help you to get more and more in your future. तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की अपनी इस वीडियो को। सबसे पहले प्रूफ की बात यह है, वेबसाइट देखो U I D I dot G O V dot in. जब भी किसी वेबसाइट के साथ जी ओ वी डॉट इन लगता है तो वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की वेबसाइट होगी, क्योंकि जी ओ वी कोई भी पर्सनल व्यक्ति नहीं यूज़ कर सकता। Got it. अब यहाँ पे जो ऑफिशियल वेबसाइट है ये unique identification authority of India, जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का एक विभाग बनाया गया है, आपको पता ही होगा, जिसका शॉर्ट में नेम है UIDAI, ठीक है। तो यहाँ पर आप सब देख सकते हो इंटर्नशिप्स आपको प्रोवाइड की जा रही है UIDAI की तरफ से। और इंटर्नशिप्स की अगर मैं यहाँ पर क्लिक करूँ तो एक कंप्लीट इन्फॉर्मेशन तो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल ही जाएगी, ठीक है। ये ऑफिशियल इन्होंने अपनी पीडीएफ भी जारी कर दी है, जिसमें इन्होंने 2016 में विभाग बनाया था, आपने देखा ही होगा।
इसमें एलिजिबिलिटीज़ वगैरह सब कुछ जो है डिफाइन कर रखी है। बट यहाँ पर क्या होगा, आपको पढ़ाते वक्त मतलब बहुत ज़्यादा वो रहेगा, तो मैं बड़े फॉर्म में जाकर ले जाकर आपको दिखा देता हूँ। अलग अलग स्टूडेंट्स के लिए। और यहाँ पे देखो पैसे भी देख लो आप, पचास हज़ार रुपये तक की यहाँ पर आपको यहाँ पर मिल जाती है इंटर्नशिप्स। कंप्लीट इन्फॉर्मेशन इसकी मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है। अब हम एक एक चीज़ की बात करेंगे डिटेल में कि आप कैसे यहाँ पे जो है बेनिफिट उठा सकते हो। तो चलिए सबसे पहले आपको डिटेल में बताता हूँ। देखो जो इंटर्नशिप्स है ना, ये बेसिकली एक प्रोवाइड की जा रही है स्टूडेंट्स को एक्सप्लोर करने के लिए वेरियस टेक्नोलॉजी ट्रैक्स को लेकर, और including application development, legal domains, cyber security, management, इन सबसे रिलेटेड। तो जो टेक वाले बच्चे हैं वो साइबर सिक्योरिटी या आपका सॉफ्टवेयर डेवलपर, इन सबसे आ जाएंगे। जो नॉन टेक वाले हैं वो यहाँ पर सीखने वाले हैं मैनेजमेंट से रिलेटेड, जिसे जनरल मैनेजमेंट आप कह सकते हैं। और उसके अलावा इंसाइट्स जो रहता है UIDAI functionals के रिकॉर्डिंग, उसके अलावा साइबर लॉज हो गए, तो ये सब आप यहाँ पे करने वाले हो जो प्रैक्टिसिंग है, ठीक है। तो उसमें इन्हें टीम की ज़रूरत है जिसके लिए स्टूडेंट्स को हायर कर रहे हैं। एम बेसिकली इनका ये है कि भाई ये अकेडमिक जो टैलेंटेड स्टूडेंट्स हैं उनको यहाँ पर म्यूचुअल बेनिफिट्स जो है मिल सके दोनों तरफ से, और enable UIDAI to receive fresh ideas, क्योंकि भाई यूथ है हमारा, अभी टेक्नोलॉजी से रिलेटेड या नॉन टेक्नोलॉजी से नए नए आइडियाज़ लेकर आएंगे, तो यही इनका जो है मेन जो रीज़न है वो रहता है। टेक्निकल और मैनेजमेंट और लीगल तीन एस्पेक्ट से यहाँ पर इंटर्नशिप्स आपको प्रोवाइड की जा रही है। डॉक्यूमेंट जो रिक्वायर्ड है वो यहाँ पे एप्लीकेशन, आपकी आईडी प्रूफ, चाहे वो कुछ भी हो, आधार है या आपकी कॉलेज आईडी वगैरह, मार्कशीट आपकी स्टडी, और एक एनओसी जो आपको अपने कॉलेज हेड से लेके आना पड़ेगा। आपके डीन है या कॉलेज हेड है, कोई भी, उनसे आपको एक एनओसी लानी होती है कि भाई उन्हें कोई ऑब्जेक्शन नहीं है। ये उनके लिए होता है जो स्टूडेंट अभी पढ़ाई कर रहे हैं और पढ़ाई के साथ internship करना चाहते हैं। एक अच्छी बात क्या है कि यहाँ पर internship में आप ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों तरीके से अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इकतीस अगस्त से पहले आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है तो आपको सीधा लिंक पे जाकर रजिस्टर करना होगा एंड रजिस्ट्रेशन के बाद आगे प्रोसेस करना होगा। अगर आप ऑफलाइन करना चाहते हो तो उसके लिए जो प्रिंट आउट यहाँ पर फॉर्मेट जो दिया है उसको आप डाउनलोड करके सिंपल जो है हेड ऑफिस जो है हेड क्वार्टर है UIDAI का दिल्ली में, वहाँ पर आपको इन्हें सेंड करना होगा बाय द कोरियर. उसके बाद आपको यहाँ पर रिजेक्ट किया जा रहा है या सेलेक्ट किया जा रहा है, वो सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। सो चलिए यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देख लेते हैं। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो इंडियन आप होने चाहिए, स्टूडेंट आप होने चाहिए किसी भी रेपुटेटिव या रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से हो। उसके बाद अगर आप आईटी फील्ड से हैं, बीटेक कर रहे हैं या फिर बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग कर रहे हैं तो थर्ड या फोर्थ ईयर में आप हो, यानी कि fifth six seventh eighth sem में आप किसी में भी हो। अगर आप ग्रेजुएट स्टूडेंट है, कोई और कोर्स कर रहे हैं तो आपका फर्स्ट ईयर है या सेकंड सेम है। अगर आप पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहे हैं तो एटलीस्ट आपके सिक्सटी परसेंट मार्क्स चाहिए ग्रेजुएशन में।
रिसेंट जो ग्रेजुएशन वाले स्टूडेंट हैं उनके 60% मार्क्स चाहिए प्रीवियस ईयर में, ठीक है, और 6 मंथ उन्हें हो चुके हों तो वो अप्लाई कर सकते हैं। आगे बात करें यहाँ पर तो रिसेंट ग्रेजुएट ये बता दिया मैंने, द internship ड्यूरेशन जो रहेगी मिनिमम जो है 6 मंथ की रहेगी, 6 वीक की सॉरी, और मैक्सिमम 12 मंथ की, यानी कि 6 हफ्ते से लेकर 1 साल तक की इंटर्नशिप्स रह सकती है। Minimum 6 weeks, maximum 1 hour, one year, यानी कि 12 मंथ्स। इंटर्न्स जो हैं वो वर्क करेंगे UIDAI के टेक्नोलॉजी सेंटर बेंगलुरु में, रीजनल ऑफिस है इनका UID, सॉरी मैं बोल गया दिल्ली में, UIDAI का हेडक्वार्टर बेंगलोर में। और रिमोटली भी आप काम कर सकते हो अपने घर से, क्योंकि इन्होंने स्टूडेंट्स को हायर करना है तो पॉसिबिलिटीज़ हैं कि स्टूडेंट को कॉलेज भी अटेंड करना होगा। तो ऑल्दो आपको यहाँ पर कभी-कभी बुलाया जा सकता है, लेकिन मोस्ट ऑफ देम आप अपने घर से एज ए रिमोटली यहाँ पर वर्क करेंगे, जिसके ऊपर एक सुपरवाइज़र भी होगा। अब यहाँ पे आप देख लो कितने पैसे मिलने वाले हैं। बीटेक वालों को 30,000 मिलेंगे जो प्रीमिसेस है, रिमोट से घर से करेंगे तो 15,000। एमटेक वालों को 40,000 अगर वहीं से करेंगे, घर से करेंगे तो 20,000। पीएचडी वालों को 50,000 और घर से करेंगे तो 25,000। प्रोफेशनल लोग, कोई एमबीए वाला स्टूडेंट है मैनेजमेंट से रिलेटेड तो उसको 40,000, घर से करेंगे तो 20,000। नॉन टेक्निकल वाले अगर कोई यहाँ पे हायर होते हैं, जैसे बीकॉम वाले बच्चे हैं, मैं कहूँगा सब अप्लाई करो, ये मत सोचो कि एमबीए पीएचडी हम कहाँ, सब अप्लाई करो। अगर आप ऑनर्स से हैं, मैनेजमेंट फील्ड से हैं तो अप्लाई करो। अपने बीए वाले को एक बार हो सकता है ना हो, लेकिन बीकॉम वालों के चांसेस हैं, एमकॉम वालों के भी चांसेस हैं। तो यहाँ पर यूजी वालों को 20,000, घर से काम करेंगे 10,000, पीजी वालों को 30,000, घर से काम करेंगे 15,000। कुछ यहाँ पे लॉजिस्टिक सपोर्ट भी दिया जाएगा, जैसे आपको जो है पेमेंट दी जाएगी आ, लोड लोडिंग फैसिलिटीज़ की आने जाने की, और समझिए। बाकी ऑफिस इंटरनेट का खर्चा, यहाँ पे अकोमोडेशन, ट्रांसपोर्ट जो है आप खुद अरेंज करेंगे। Interns must arrange their own laptop, assignments वो आपको अपना लेके आना पड़ेगा, ये कुछ नहीं देंगे। ऑफिशियल ईमेल आईडी है जिसका मैंने डिटेल सब डिस्क्रिप्शन में दे दी है। आपको बोल के दिखाना चाहूँ तो internship dash U I D I dot, ये हमको दिखा भी देता हूँ। ये देखिए, अगर हम बात करें, ये आपकी जो यहाँ पर दे रखी है ऑफिशियल ईमेल आईडी, आपको अगर ऑनलाइन डिटेल अप्लाई करना है तो उसका क्या प्रोसेस है, ये आपको दे रखी है ईमेल आईडी। आपको कोई भी क्वेरी आप इस ईमेल आईडी से ले सकते हैं। अप्लाई करने के दो तरीके हैं। पहला तरीका है कि आप ऑफिशियल वेबसाइट पे जाकर केयरफुली जो है डिटेल्स पढ़ें, उसके बाद रजिस्टर्ड करें, एंड रजिस्टर्ड करने के बाद आप यहाँ पे सक्सेसफुली रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। फिर आप एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लें, उसका प्रिंट आउट निकाल लें, और प्रिंट आउट निकालने के बाद अटैच करें अपने डॉक्यूमेंट्स और उस एप्लीकेशन को सेंड कर सकते हैं ईमेल पे।
ठीक है। तो ईमेल पे आपको सेंड करना होगा जो ईमेल आईडी उन्होंने दिया है। अगर आप ऑफलाइन करना चाहते हैं तो वो प्रिंट आउट आप जो आपने प्रिंट आउट निकाला है उसे आप कोरियर भी कर सकते हैं इनके हेडक्वार्टर पे। तो जिन्हें थोड़ा सा लग रहा है कि भाई मेरा होगा नहीं होगा, वो उनके हेडक्वार्टर पे कोरियर कर सकते हैं। ये इनका देखो रिज्यूम है जो सेंड करना है। मतलब इनका कहना यह है कि आप फॉर्म ना भरो, एक अपना रिज्यूम बना लो, उस रिज्यूम को आप सेंड कर दो इनकी इस ईमेल आईडी पे, internship dash U I D I at the rate U I D I dot net dot in. अगर मैं इस पर टैप करता हूँ तो देखो यहाँ पर ईमेल आईडी इनकी ओपन हो जाएगी, कोई दिक्कत नहीं। सो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस ईमेल आईडी पे भी आप डायरेक्ट अपना रिज्यूम सेंड कर सकते हो। तो आपके पास दो तीन ऑप्शन हो गए, आप ईमेल पे डायरेक्ट रिज्यूम सेंड कर दो, प्रिंट आउट डायरेक्ट जो है आप सेंड कर दो बाय द कोरियर, या फिर आप ऑनलाइन ईमेल पे इनके अटैच फाइल के साथ भेज दो। अब मैं आपको फॉर्मेट दिखाता हूँ। ये देखो उन्होंने सारा दे रखा है, कितना कितना किसके लिए, सब डिटेल आप पढ़ लेना। ये देखिए ये अंडरटेकिंग फॉर्म है जो आपको यहाँ पर आपको भरना होगा और इसमें आपको अपने साइन वगैरह भी करने होंगे, ठीक है। अंडरटेकिंग फॉर्म के बाद ये आपका एप्लीकेशन है, ये आपको प्रिंट आउट निकाल देना जिसका लिंक मैं दे रहा हूँ डिस्क्रिप्शन में, ठीक है। इसमें आपकी सारी डिटेल्स आ जाएगी, एकेडमिक डिटेल्स और internship कितने ड्यूरेशंस के लिए है, और इस पर भी आपको साइन वगैरह करने होंगे। उसके बाद ये आपको फॉर्मेट internship कंप्लीशन सर्टिफिकेट है जो आपको यहाँ पर internship पूरा करने के बाद जो है वो प्रोवाइड किया जाएगा। ये पहले ही आपको भर के दे देना है ताकि बाद में उसको मोहर मार के आपको प्रोवाइड करा दे। और ये वो है जो एनओसी है जो आपको अपने कॉलेज से साइन कराकर जो है वो लेके आनी है, मतलब वो भी आपको सबमिट करनी है, ठीक है। तो ये तीन चार फॉर्म है जो आपको यहाँ पर भरने होंगे। ये म्यूचुअल नॉन डिस्क्लोजर एग्रीमेंट है, एक ये भी चाहिएगा, ठीक है। और इसके प्रिंट आउट्स आप निकाल लेना, डिटेल में आपको सब प्रोवाइड करा दूंगा। अगर आप internship में इंटरेस्टेड हैं, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से बेहतरीन अपॉर्चुनिटी है, अप्लाई कर लो, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में।